हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम gk gs के टॉप 25 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि बहुत सारे ऐसे एग्जाम है दोस्तों जहां पर ये सभी क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है। तो यदि आप किसी भी एग्जाम से तैयारी करें मेरे दोस्त, तो आज के ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैंने इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कवर कराए ये सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं, जो कि बार बार गवर्नमेंट गवर्नमेंट एग्जाम के जितने भी एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर ये सभी क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं और आने वाले एग्जाम में भी आपको यहाँ से प्रश्न देखने के लिए अवश्य मिलेंगे, ठीक है। तो आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहेगा मेरे दोस्त कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा और आपको बताना कि आप कितने ऐसे क्वेश्चन हैं जिसका आंसर आप सही सही कर पा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो जो बनाया जा रहा है ये पार्ट फाइव है। यदि आप पार्ट वन से लेकर के फाइव तक नहीं देखे तो प्लीज देख लीजिएगा, ठीक है। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो आपसे पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया मेरे दोस्त कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक वर्षा होता है। दोस्तों आपको बताना है भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर सबसे अधिक वर्षा होता है। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि ये जो मेघालय है दोस्तों यहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होता है, यानी option number B right answer हो जाएगा। दोस्तों कभी कई बार एग्जाम में मेघालय या फिर ऑप्शन में दे देता है मासिनराम, ठीक है। तो आपको एक ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखना है, मेघालय या फिर मासिनराम में जो भी आपको ऑप्शन रहेगा उसी आंसर को आपको सही करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि वनों की भूमि किस राज्य को कहा जाता है। दोस्तों ये जो वनों की भूमि है ये इनमें से कौन सा राज्य को कहा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मध्य प्रदेश को जो दोस्तों ये वनों की भूमि कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा, मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि भारत के किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है। दोस्तों भारत का ऐसा कौन सा राज्य राज्य है जिसे चावल का कटोरा कहा जाता है। तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों कि भारत का जो चावल का कटोरा है दोस्तों ये आंध्र प्रदेश को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा, आंध्र प्रदेश। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन हर एक एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, इसलिए दोस्तों आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य को चीनी का कटोरा कहा जाता है। दोस्तों भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसे चीनी का कटोरा कहा जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये उत्तर प्रदेश यानी यूपी को जो है दोस्तों यह भारत का चीनी का कटोरा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि भारत के किस राज्य में चावल की खेती सर्वाधिक होती है। दोस्तों भारत में देखा जाए तो सबसे अधिक चावल का उत्पादन कौन सा राज्य में होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में दोस्तों चावल का उत्पादन सर्वाधिक होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत का सर्वाधिक चाय उत्पादक राज्य कौन सा। दोस्तों चाय की बात करें तो चाय का उत्पादन भारत में सबसे अधिक इनमें से कौन सा राज्य में होता है। तो चाय का सबसे अधिक उत्पादन असम में होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, असम।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत का सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य। दोस्तों भारत में देखा जाए तो सबसे अधिक गन्ना का उत्पादन इनमें से कौन सा राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात या फिर राजस्थान में। तो सबसे अधिक गन्ना का जो उत्पादन होता है मेरे दोस्त यह यूपी में होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सर्वाधिक केला उत्पादक राज्य कौन सा? दोस्तों भारत में देखा जाए तो सबसे अधिक केला का उत्पादन इनमें से कौन सा राज्य में होता है? तो सबसे अधिक केला का उत्पादन तमिलनाडु में होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि भारत का सबसे अधिक कपास उत्पादक राज्य कौन सा? दोस्तों भारत में देखा जाए तो सबसे अधिक कपास का उत्पादन करने वाला इनमें से कौन सा राज्य में सबसे अधिक कपास का उत्पादन होता है? तो सबसे अधिक कपास के उत्पादन की बात करें तो गुजरात में सबसे अधिक कपास का उत्पादन होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे दोस्तों जिनका आंसर आपको पहले से याद होगा, ठीक है, लेकिन आपको देखना है कि आप कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सही सही कर पा रहे हैं। अपना स्कोर हर एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे अधिक आलू उत्पादक राज्य कौन सा? दोस्तों भारत में सबसे अधिक आलू का उत्पादन इनमें से कौन सा राज्य में होता है? तो सही आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, जहां पे दोस्तों सबसे अधिक आलू का उत्पादन होता है, यानी option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है दोस्त कि भारत का सबसे अधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा? दोस्तों देखा जाए भारत में सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन इनमें से कौन सा राज्य में होता है? तो सबसे अधिक गेहूं के उत्पादन की बात करें तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत का सबसे अधिक सोयाबीन उत्पादक राज्य कौन सा? दोस्तों सबसे अधिक सोयाबीन की उत्पादक की बात करें तो सबसे अधिक सो, सोयाबीन का उत्पादन कौन सा राज्य में होता है? तो मध्य प्रदेश में, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि भारत का सबसे अधिक जौ उत्पादक राज्य। दोस्तों भारत में सबसे अधिक जौ उत्पादन इनमें से कौन से राज्य में किया जाता है? तो सबसे अधिक जौ उत्पादन की बात करें तो यूपी में सबसे अधिक जौ का उत्पादन होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत का सबसे अधिक बाजरा उत्पादक राज्य कौन सा? दोस्तों बाजरा के उत्पादन की बात करें तो सबसे अधिक बाजरा का उत्पादन इनमें से कौन सा राज्य में किया जाता है? तो सबसे अधिक बाजरा का उत्पादन राजस्थान में होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान की बात करें दोस्तों तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा? राजस्थान, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे बड़ा राज्य भारत का कौन सा है तो राजस्थान जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। और सबसे छोटा राज्य आपसे पूछा जाए दोस्तों तो गोवा जो है ये सबसे छोटा राज्य है, ये भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कौन सा पेड़ लगाने पर जेल हो सकता है? दोस्तों भारत में ऐसा कौन सा पेड़ है जिसको यदि आप लगाते हैं तो आपको जेल की सजा सजा भी हो सकती है? तो राइट आंसर है गांजा। जी हाँ दोस्तों, ये जो गांजा का पेड़ है यदि आप लगाते हैं और पुलिस यदि आपको देख लेती है तो आपको जेल की भी सजा हो सकती है, ठीक है। Option number C right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर में सोने का एटीएम लगाया गया लगाया गया है? दोस्तों भारत का ऐसा कौन सा शहर है जहां पर सोने का एटीएम लगाया गया है? मुंबई, दिल्ली, गुजरात या फिर हैदराबाद। तो सही उत्तर हो जाएगा option number D Hyderabad. Hyderabad में सोने का एटीएम लगाया गया है, यानी option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि पाकिस्तान नामक गांव भारत के किस राज्य में स्थित है? दोस्तों जो पाकिस्तान नामक गांव है ये भारत का ऐसा कौन सा राज्य में जहां पर ये गांव है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बिहार में, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा बिहार। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सबसे ज्यादा किस फसल की खेती की जाती है? दोस्तों भारत में देखा जाए तो सबसे अधिक कौन सा फसल का खेती किया जाता है? तो सबसे अधिक आप सभी को पता होना चाहिए कि चावल का उत्पादन भारत में सबसे अधिक किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में ये सभी क्वेश्चन पूछा गया है कि जो गेटवे ऑफ इंडिया है ये इनमें से कौन सा शहर में स्थित है, ठीक है। तो गेटवे ऑफ इंडिया की बात करें दोस्तों तो ये जो गेटवे ऑफ इंडिया है ये मुंबई में है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। और यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि इंडिया गेट कौन सा शहर में, तो इंडिया गेट जो दोस्तों ये दिल्ली में है, ठीक है। इसलिए दोस्तों आपको कंफ्यूजन नहीं रखना कि गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई है में है और इंडिया गेट कहाँ पे है, तो दिल्ली में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में पुलिस किसे गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं? दोस्तों जो भारत में पुलिस है इनमें से किसे गिरफ्तार नहीं कर सकता है? प्रधानमंत्री को, मुख्यमंत्री को, राष्ट्रपति को या फिर मुख्य न्यायाधीश को। तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को। जी हाँ दोस्तों, जो राष्ट्रपति को है ये पुलिस भी गिरफ्तार नहीं कर सकती, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में आधार कार्ड नहीं बनता? दोस्तों भारत का ऐसा कौन सा राज्य जहां पर आधार कार्ड नहीं बनता है? तो राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में, ठीक है। जम्मू कश्मीर में दोस्तों पहले आधार कार्ड नहीं बनता था, लेकिन दोस्तों अब बनने लगा है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों जो ताजमहल है ये कौन सा नदी के किनारे स्थित है? तो ताजमहल की बात करें दोस्तों तो ये कौन सा नदी के किनारे स्थित है? तो यमुना नदी के किनारे स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा यमुना नदी, ठीक है। ताजमहल कौन सा राज्य में दोस्तों? तो यूपी के आगरा में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के राज्य, उत्तर प्रदेश राज्य में, और कहाँ पर है? तो आगरा में, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ताजमहल को किसने बनाया दोस्तों? इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा, लिखेगा, ठीक है, कि ताजमहल को जो है वो किसने बनाया और किसके याद में बनाया गया, बनाया गया था, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा? दोस्तों भारत के राष्ट्रीय खेल की बात करें तो हॉकी जो है यह भारत का राष्ट्रीय खेल है, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा। और यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि हॉकी में जो है वो टोटल कितने खिलाड़ी होते हैं दोस्तों, तो इस गेम में टोटल कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है, ये भी आपको याद होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है कि खुशबुओं का शहर किसे कहा जाता है? दोस्तों ये खुशबुओं का शहर है ये इनमें से किसे कहा जाता है? कन्नौज को, या अहमदाबाद को, जयपुर को या फिर मेरठ को। तो खुशबुओं का जो शहर है ये कन्नौज को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा कन्नौज। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि विश्व में सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? दोस्तों विश्व में सबसे अधिक डाकघर की बात करें तो सबसे अधिक डाकघर कहाँ पर है दोस्तों? तो भारत में, यानी ऑप्शन नंबर ये राइट आंसर हो जाएगा भारत। जी हाँ दोस्तों, भारत में सबसे अधिक डाकघर है, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों यदि आप इसी तरह और भी यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में दे दिया हूँ, पार्ट वन से लेकर के पार्ट फोर तक दोस्तों, यानी टोटल वहाँ पे सौ क्वेश्चन करवाए गए, ठीक है। आप हर एक प्रश्नों को पढ़ ले दोस्तों, क्योंकि मैंने दोस्तों हर एक वीडियो में उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराए जो कि आपके एग्जाम्स के लेवल को होते हैं, जो कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और यदि आप इसी तरह और यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हो दोस्तों तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराए जाएंगे जो कि एग्जाम्स के लेवल के होते हैं। तो फिर से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।